विनोध करना को मुंबई स्तेथ हस्पिताल में भरती हुए 18 दिन हो गए शुरुआत के कुछ दिन ये बात उनके परिवार ने छिपा कर रखी लेकिन जैसे ही एक पोटो वाइरल हुआ सभी चिंतत हो गए सल्मान खान तो आदी रात अपने पसंद दीदा हीरो से मिलने पहुंच गए कहा गया कि शरीर में पानी की कमी के चलते उन्हें हस्पिताल में भरती किया गया था लेकिन 18 दिनों तक कितनी चोटी सी बात के लिए कोई भरती रहता है क्या विनोद खना को कैंसर है जैसी अफवाही भी उड़ी जिसकी किसी ने भी पुष्टी नहीं की है बेराल उनके स्वास्त के बारे में ताजा खबर ये है कि वे ठीक हो रहे हैं उनकी हालत स्थेर है बॉलिवड के खबर्चियों का कहना है कि उनकी मेडिकल रिपोर्ट अब पहले की तुलना में बैतर है लेकिन डॉक्टर्स अभी उन्हें चुटी देने के मूड में नहीं है वे थोड़ा इंतजार और करना चाहते हैं विनोद करना के फैन्स चिंतिद हैं उनकी बैतरी के लिए दुआ कर रहे हैं उमीड है कि जल्दी ही विनोद करना को हस्पाल से चुटी मिल जाएगी पर मोर बॉलिवड और पॉलिवड अपडेट सब्सक्राइब आर चैनल सवेरा स्टार्टॉक्स